जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं कोयल पर आसान शब्दों में निबंध। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो आइए शुरू करते हैं। कोयल मुख्य रूप से भारत में पाए जाने वाला पक्षी है जो कि अपनी मधुर आवाज़ के लिए बहुत प्रसिद्ध है। इस पक्षी की आवाज़ सुनने में इतनी मधुर होती है कि इतनी मधुर आवाज़ बाकी किसी भी पक्षी या प्राणी में नहीं होती है। कोयल को भारत में cuckoo के नाम से भी बुलाया जाता है। वह वसंत और गर्मी ऋतु में दिखाई देती है। वह काले रंग की होती है। इसकी दो पैर, दो आंखें एवं एक लंबी पूंछ होती है। कोयल एक सर्वाहारी पक्षी है। वह फल एवं कीट पतंगे खाकर अपना पेट भरते हैं। कोयल एक बहुत ही चालाक और सुंदर पक्षी है। वह एक ऐसी पक्षी है जो अपने अंडे दूसरे पक्षी के घोंसले में देती है। हम सभी को पता है कि कोयल और कौए में बहुत बड़ी दुश्मनी होती है, क्योंकि इसमें हमेशा कोयल कौए को धोखा देती है। जब कोयल अंडे देती है तो वो अपने अंडे कौए के गैर मौजूदगी में उसके घोंसले में उसके अंडे के साथ अपने अंडे रख देती है। कौए को ये सब पता न होने के कारण उस अंडे को भी वो अपना अंडा समझकर उसे संभालता है। जब बच्चे अंडे से बाहर आते हैं तब कोयल के और कौए के बच्चे एक जैसे ही दिखते हैं, इसीलिए कौए कोयल के बच्चे को भी अपना बच्चा समझकर संभालता है। उसके बाद जैसे ही कोयल के बच्चे थोड़े बड़े होते हैं तब कोयल फिर से धोखे से अपने बच्चों को वहाँ से भगा के लेके जाती है। कोयल मनुष्य को अपनी जीवन से बहुत कुछ सीखने के लिए प्रेरित करती है। यही वजह है कि हमारे साहित्यकारों के इस पर अनेक कविताएं, शायरी, दोहे की रचना की है। इसकी मधुर वाणी को सभी ने सराहा है। आज भी गायन के क्षेत्र में मधुर गाने वाली महिलाओं को कोकिला कहा जाता है। यथा लता जी को स्वर कोकिला के उपनाम से भी जानते हैं। संसार में रूप की बजाय गुण को महत्व दिया जाता है। रूप में कोयल और कौवा समान ही होते हैं, मगर कौवा किसी को पसंद नहीं आता है, जबकि कोयल सर्वप्रिय होती है।
कोयल हमें सिखाती है कि हमें हमेशा मधुर वाणी रखनी चाहिए। यह देखने में इतनी सुंदर नहीं होती, जिससे यह पता लगता है कि किसी भी जीव के रूप नहीं, गुण उसे महान बनाते हैं। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।